नमस्कार दोस्तों, मैं vijaypal एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने channel simple maths4u में। मैथमेटिक्स के इस ज्ञानवर्धन चैनल में आप सभी का स्वागत है। आप सभी ने हमारे इस चैनल को देखा, इससे गणित का ज्ञान अर्जित किया, इसे सराहा, इसके लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। एक बार फिर से आपके सामने एक सेट्स की नई प्रॉब्लम लेके, नई, नया क्वेश्चन, नया एग्जाम्पल लेके आपके सामने फिर से हाजिर हैं। तो चलिए फटाफट से शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले वही रिक्वेस्ट करूंगा मैं कि आप सभी वीडियो को ध्यान से देखिए, लास्ट तक देखिए, फुल आवाज़ में देखिए, ताकि आपको बिल्कुल अच्छी तरह से समझ में आए। पिछले वीडियोस में हमने सेट्स क्या होता है, उसकी डेफिनेशन, उसके जो जितने भी उसकी थ्योरी थी वो सब हमने पढ़ी। पहले मैंने आपको टॉपिक समझाया, फिर बुक से रीडिंग करके समझाया। वो सभी वीडियोज़ आपने देखे हैं, नहीं देखे तो पहले आप वो वीडियोज़ देख लीजिए, ताकि ये जो टॉपिक है, ये आपके, ये जो क्वेश्चन है आपके बिल्कुल आराम से समझ में आ जाए। पिछले तीन चार वीडियो से हम एक एक क्वेश्चन को लेकर के, प्रॉब्लम को लेकर के कर रहे हैं, ताकि आपके जो कॉन्सेप्ट है वो क्लियर हो जाए। उसी सीरीज़ में आज हम लाए हैं तीन सेट वाला एक क्वेश्चन, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इस टाइप के क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, बहुत ईजी होते हैं, लेकिन थोड़ा सा ध्यान भटकते ही वो गलत भी बहुत जल्दी हो जाते हैं। तो इसीलिए आज आप इस एग्जाम्पल को ध्यान से देखना, तो हम सॉल्व करेंगे इस एग्जाम्पल को। तो चलिए फटाफट से वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले मैं आपको क्वेश्चन समझा देता हूँ, ठीक है। क्वेश्चन में क्या है, एक क्लास में टोटल स्टूडेंट आपको दे रखे हैं साठ। मैंने पूरी थ्योरी क्वेश्चन की नहीं लिखी है, मैंने सिर्फ एक शॉर्ट में नोट किया है ताकि आपको समझा सकूं। एक क्लास है जिसमें टोटल स्टूडेंट है हमारे पास साठ, ठीक है। इसमें से ये कह रहा है कि हॉकी खेलने वाले जो स्टूडेंट है वो है तेईस, ट्वेंटी थ्री, यानी ऐसे स्टूडेंट जो हॉकी खेलते हैं वो कितने हैं, ट्वेंटी थ्री। जो स्टूडेंट बास्केटबॉल खेलते हैं वो है हमारे पास पंद्रह, जो स्टूडेंट क्रिकेट खेलते हैं वो है हमारे पास बीस। कई स्टूडेंट ऐसे हैं जो हॉकी और बास्केटबॉल दोनों खेलते हैं, वो है हमारे पास सात। कई ऐसे हैं जो क्रिकेट और बास्केटबॉल दोनों खेलते हैं, वो है हमारे पास पाँच। और कई हैं जो हॉकी एंड क्रिकेट खेलते हैं, वो है हमारे पास चार। पंद्रह ऐसे बच्चे हैं जो कोई भी गेम नहीं खेलते, तीनों में से कोई भी गेम वो नहीं खेलते, ठीक है। ये चीज़ आपको दी हुई है और आपको फाइंड करना है कि हाउ मैनी प्ले। अब ऐसे कितने बच्चे हैं जो ये तीनों गेम खेलते हैं, कैसे? पहला आपको फाइंड करना है कि ऑल थ्री गेम, यानी ऐसे बच्चे निकालने हैं जो तीनों गेम खेलते हों। दूसरा हॉकी बट नॉट क्रिकेट, यानी ऐसे बच्चे जो हॉकी खेलते हैं लेकिन क्रिकेट नहीं खेलते। फिर तीसरा hockey and cricket but not volleyball, basketball. तो यहाँ पर ऐसे बच्चे निकालने हैं जो हॉकी भी खेलते हैं और क्रिकेट भी खेलते हैं लेकिन बास्केटबॉल नहीं खेलते, ये निकालना है। तो यहाँ पर ध्यान से देखो, तीन गेम है, हॉकी है, क्रिकेट है एंड बास्केटबॉल है। क्वेश्चन में अब यहाँ देखें तो भी हॉकी है, बास्केटबॉल है और क्रिकेट है। तो हमारे पास तीन जो है वो तीन गेम है। तो यहाँ पर हम तीन सेट से करेंगे इसको। ये तीन सेट वाला क्वेश्चन है। दो सेट वाला क्वेश्चन पिछले वीडियो में किया था, वो बहुत थोड़ा ईजी होता है क्योंकि इसमें दो ही सेट होते हैं। यहाँ पे तीन सेट वाला है तो ये थोड़ा सा मुश्किल होगा, ज़्यादा मुश्किल नहीं है, लेकिन हल्का सा आपको यहाँ पे ध्यान देना पड़ेगा, ठीक है। तो अब हम यहाँ पे इसका सोल्यूशन शुरू करते हैं। इसको हम वेन डायग्राम से करेंगे। पहले एक नॉर्मल फॉर्मूले से हम सारी वैल्यूज निकाल लेंगे वेन डायग्राम से। उसके बाद एक बार वेन डायग्राम अगर बन गया तो हम जो भी हमें ज्ञात करना है, ये तीन या इसके अलावा भी अगर वो कुछ पूछ ले तो हम बिल्कुल ईजिली बता सकते हैं। तो सबसे पहले तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर इनकी वैल्यूज़ निकाल लेंगे। क्या निकाल लेंगे, इनकी वैल्यूज़, ठीक है। यहाँ पर हम सबसे पहले इनकी वैल्यूज़ निकालेंगे। वैल्यूज़ कैसे निकालेंगे, देखो सबसे पहले यहाँ पर है हॉकी खेलने वाले बच्चे हैं तेईस, तो हॉकी का जो सेट है उसे हम करते हैं एच से डिनोट। किससे डिनोट करते हैं, एच से। जो बच्चे हॉकी खेलते हैं उसको हम डिनोट करते हैं एच से, और इसके अंदर टोटल नंबर है वो कितने हैं, तेईस। तो हम इसको लिखेंगे एन ऑफ एच, ठीक है। हॉकी खेलने वाले टोटल बच्चे हैं, यानी हॉकी का जो सेट है एच हमने ले लिया, इसके अंदर टोटल जो नंबर है वो कितने हैं, तेईस। हॉकी खेलने वाले बच्चे कितने हैं, तेईस, तो ये हो गया तेईस, ठीक है। इसी तरह से बास्केटबॉल को हम लेते हैं बी सेट से। बास्केटबॉल को हम किससे लेते हैं, बी सेट से। तो बास्केटबॉल खेलने वाले बच्चे कितने हैं, पंद्रह। इसी तरह से क्रिकेट को लेते हैं हम सी सेट से, तो क्रिकेट खेलने वाले बच्चे कितने हैं, बीस, ठीक है। तीनों ले लिए। अब हमें देखना है दो दो का कॉम्बिनेशन। जैसे hockey and badminton, sorry basketball खेलने वाले बच्चे हैं सात, हॉकी और बास्केटबॉल के बच्चे हैं सात। तो हॉकी और बास्केटबॉल ऐसे बच्चे जो इन दोनों में आते हैं उनको हम क्या लिखेंगे, उनको हम लिखेंगे हॉकी इंटरसेक्शन बास्केटबॉल। क्योंकि इंटरसेक्शन सेट में इंटरसेक्शन का मतलब क्या होता है, जो दोनों में आए उसे हम इंटरसेक्शन में लिखते हैं, दोनों में होने चाहिए। तो इसी तरह से हॉकी और बास्केटबॉल दोनों खेलने वाले बच्चे हैं सात, तो हम यहाँ पे लिखेंगे हॉकी इंटरसेक्शन बास्केटबॉल, इनका जो नंबर है वो हमारे पास कितना है, सात। इसी तरह से क्रिकेट और बास्केटबॉल, तो यहाँ पर क्रिकेट इंटरसेक्शन बास्केटबॉल, ये जो नंबर है ये हमारे पास है कितना, पाँच। और इसी तरह से हॉकी एंड क्रिकेट, इसी तरह से हॉकी एंड क्रिकेट, तो हॉकी और क्रिकेट का जो नंबर है वो हम यहाँ पे लिख लेंगे हॉकी इंटरसेक्शन क्रिकेट, इनका जो नंबर है वो हमारे पास कितना है, हॉकी और क्रिकेट खेलने वाले बच्चों का नंबर है चार, तो यहाँ पर हम लिख लेंगे चार, ठीक है। अब यहाँ पर एक बात आपको दे रखी है, पंद्रह बच्चे ऐसे हैं do not play any of three game, यानी पंद्रह बच्चे ऐसे हैं जो कोई भी गेम नहीं खेलते। तो यहाँ पर देखो पंद्रह बच्चे ऐसे हैं जो कोई भी गेम नहीं खेलते, ठीक है। और टोटल बच्चे कितने थे हमारे पास, साठ। पंद्रह बच्चे ऐसे हैं जो कोई भी गेम नहीं खेलते, टोटल बच्चे हमारे पास कितने, साठ। तो हम क्या करेंगे, ऐसे वो वैल्यू निकाल लेंगे जो कोई ना कोई गेम खेलते हैं, ठीक है। अब इन तीन गेमों में से अगर कोई भी बच्चा कोई भी गेम खेलता हो, चाहे वो एक में आए, तो उसको हम किस में लिखेंगे, उसमें उसको हम लिखेंगे एच union B union C. जब हमने तीन सेट का यूनियन निकाला था तो यूनियन में क्या कंडीशन थी? यूनियन में ये कंडीशन थी कि चाहे वो किसी भी एक में आए, चाहे दोनों में आए, अगर वो किसी भी एक में आ रहा है या दोनों में आ रहा है, तीनों में आ रहा है, तो उसको हम इसमें लेंगे। यानी ये वो बच्चे हैं जो कोई ना कोई गेम खेलते हैं, चाहे एक खेलें, चाहे दोनों खेलें, चाहे तीनों खेलें, लेकिन कोई ना कोई गेम खेलते हैं, तो हम इसके नंबर निकाल लेंगे। अब इसके नंबर आपको यहाँ पे डायरेक्ट नहीं दे रखे, आपको ऐसा नहीं कहा गया कि, कि इतने बच्चे हैं जो कोई ना कोई गेम खेलते हैं, आपको उल्टा कहा गया कि पंद्रह बच्चे हैं जो कोई भी गेम नहीं खेलते। तो यहाँ पे आप ध्यान से देखो, टोटल बच्चे हैं क्लास में साठ और पंद्रह बच्चे ऐसे हैं जो कोई ना कोई गेम नहीं खेलते। तो ऐसे कितने बच्चे होंगे जो कोई ना कोई गेम खेलते हैं? तो साठ में से पंद्रह को आप घटा दो, यानी H union B union C के जो नंबर हैं वो हो जाएंगे साठ माइनस पंद्रह, यानी आप साठ में से पंद्रह को घटा दो तो ऐसे बच्चे आएंगे जो कोई ना कोई गेम खेलते हैं। यानी कितने आ गए हमारे पास? पैंतालीस, यानी पैंतालीस बच्चे ऐसे हैं जो कोई ना कोई गेम खेलते हैं, H union B union C. ठीक है, ये हमने क्वेश्चन से सेट्स के अकॉर्डिंग जो वैल्यूज है वो निकाल ली। अब जिस प्रकार हमने पिछले वीडियो में दो सेट के लिए फॉर्मूला पढ़ा था, वैसे ही तीन सेट के लिए भी एक फॉर्मूला होता है। ठीक है, वही फॉर्मूला इंपॉर्टेंट है, वो फॉर्मूला हम यहाँ पे लगाएंगे। क्या होता है देखो, number of H union B union C, इसका फॉर्मूला हम निकालते हैं। तो सबसे पहले तो number of H plus number of B plus number of C, पहले तो तीनों के जो नंबर हैं वो उनको जोड़ लो। अब इन तीनों में ऐसे बच्चे भी होंगे जो दो बार आगे होंगे, ठीक है। फिर हमें क्या करना है, माइनस करना है तीनों का intersection, N number of H intersection B minus number of C intersection B minus N number of H intersection C. मतलब जो तीनों का कॉम्बिनेशन था, जो, जो तीनों में से दो दो के जोड़े में बच्चे गेम खेलते थे, उन तीनों को हमें घटाना है। क्यों घटाना है? क्योंकि यहाँ पर हमने जो जोड़ा है उसमें एच के अंदर कई ऐसे बच्चे भी हैं जो बी में भी आ गए, तो इसीलिए एक बार हम इन तीनों को क्या करेंगे, घटाएंगे। और जब तीनों में से हटा देंगे तो जो बीच वाला पार्ट है जो तीनों में आता है वो हट जाएगा। तो इसमें हम एक बार एक बार प्लस करेंगे नंबर ऑफ जो तीनों गेम खेलते हैं, H intersection B intersection C. ये तो ये फॉर्मूला है, ये फॉर्मूला आपको समझना है। तीन सेट के अंदर जब भी तीन सेट होते हैं तो उनके नंबर्स के अंदर यही फॉर्मूला लगता है। तीनों सेट का यूनियन का फॉर्मूला होता है, पहले तीनों सेट को जोड़ दो, फिर दो दो के कॉम्बिनेशन का इंटरसेक्शन लेके उसे घटा दो, फिर जो बीच में तीनों का कॉमन है उसे आप प्लस कर दो। ऐसा क्यों करते हैं? इसलिए करते हैं क्योंकि जब हमने इन तीनों को जोड़ा तो इन तीनों में जैसे एच को जोड़ा तो एच में वो बच्चे भी थे जो बी में हैं, अब उसको बी में भी जोड़ लिया तो ये डबल जुड़ गए। तो फिर हमने क्या किया, तीनों में से जो कॉम्बिनेशन था उनको हटा दिया। तो जब तीनों के कॉम्बिनेशन का इंटरसेक्शन को हटाया तो जो बीच का पार्ट था जो तीनों में आता है वो हट गया दो बार, तो उस, तो उसको एक बार वापस हमें जोड़ना पड़ेगा, तो plus H intersection B intersection C. ये फॉर्मूला आपको याद रखना है।
ये फॉर्मूला आप एक बार याद रख लो, तीन सेट का यही फॉर्मूला होता है। कैसे आया ये फॉर्मूला ये मैंने आपको भी बताया था, लेकिन हो सकता है ये एक दो बार में समझ में नहीं आता, तो जब इसका वेन डायग्राम बनाएंगे तो उससे ये बहुत ईजिली समझ में आ जाएगा। अभी के लिए सिर्फ आप ये याद रखो। अब इसमें से जो जो वैल्यू अपन को पता है वो रख दो, जो वैल्यू नहीं पता वो हमें आराम से ज्ञात हो जाएगी, ठीक है। अब देखो सबसे पहले हमें क्या है, एन निकालना है, H union B union C, यानी जो तीनों में से कोई ना कोई गेम खेलते हैं। तो अभी हमने निकाला था, यहाँ पे ध्यान से देखो 45 जो वैल्यू आई थी हमारी, ये तीनों में से कोई भी गेम खेलते हैं उनकी वैल्यू थी। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, इसकी जगह रख देंगे 45, ठीक है। अब हम सॉल्व करेंगे नंबर ऑफ एच। तो नंबर ऑफ एच हमारे पास कितना है, तेईस, तो यहाँ पर मैं लिख दूंगा नंबर ऑफ एच है तेईस plus number of B, number of B हमारे पास है पंद्रह, तो यहाँ पर मैं लिख दूंगा नंबर ऑफ बी पंद्रह प्लस नंबर ऑफ सी है बीस, तो यहाँ पर मैं लिख दूंगा प्लस बीस, तीनों लिख दिए। अब तीनों के माइनस में number of H intersection B सात, ये यहाँ रख दिया, minus number of C intersection B पाँच, ये यहाँ रख दिया, minus number of H intersection C चार, ये यहाँ रख दिया, ठीक है, तीनों यहाँ रख दिया। अब प्लस में, प्लस में आपको number of H intersection B intersection C, ये, ये अपने पास नहीं है, तो ये हमें ज्ञात करना है, तो इसको हम यही पढ़ रहने देंगे, N H intersection B intersection C, ये हमें ज्ञात करना है, ये हमें ज्ञात हो जाएगा। इसके अलावा देखो सारी वैल्यूज हैं जो हमारे पास फाइंड है, हम इनको सॉल्व कर लेंगे तो हमारे पास इसकी वैल्यू भी आ जाएगी। कैसे सॉल्व करो, देखो यहाँ 45 है, इसको पड़ा रहने दो, ये बिल्कुल जैसे हम इक्वेशन सॉल्व करते हैं बिल्कुल उस तरह से है। तेईस प्लस पंद्रह प्लस बीस, तीनों प्लस की वैल्यू है, तीनों जुड़ जाएंगी, तीनों का आप आपस में जोड़ दो। कितना आएगा जब हम तेईस प्लस पंद्रह प्लस बीस को जोड़ेंगे तो ये आ जाएगा पाँच और तीन आठ, दो और एक तीन और दो पाँच, अट्ठावन, ये हमारे पास आ जाएगा अट्ठावन। इसी तरह से ये तीनों माइनस की हैं, तो तीनों माइनस की होती हैं तो तीनों जुड़ेंगी, या तो आप लगातार तीनों को घटा लो या तीनों को जोड़ के एक साथ घटा लो, एक ही बात है। तो हम इनको जोड़ेंगे तो सात और पाँच बारह और चार सोलह, यानी माइनस क्या आ जाएंगे सोलह, माइनस क्या आ जाएंगे सोलह, plus number of H intersection B intersection C, इसकी वैल्यू हमें फाइंड करनी है, ठीक है। अब जब हम इसकी वैल्यू फाइंड करेंगे तो इन दोनों को इस साइड भेज दो, पक्षांतरण करके जैसे हमने सॉल्व किया था, तो हम क्या करेंगे इन तीनों को इस साइड भेज देंगे। कैसे, देखो पैंतालीस यहीं पे पड़ा है, पैंतालीस यहीं रहेगा, ठीक है, फिफ्टी एट यहाँ के हो जाएगा माइनस का फिफ्टी एट, और माइनस सिक्सटीन यहाँ के हो जाएगा प्लस का सिक्सटीन, इज इक्वल टू यहाँ सिर्फ यही बचा N H intersection B intersection C, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इसको सॉल्व कर लेंगे तो पैंतालीस प्लस का है, सोलह भी प्लस का है, हम पैंतालीस और सोलह को जोड़ देंगे। पैंतालीस और सोलह का आप जोड़ो, पाँच और छः ग्यारह का एक, असला एक, चार और एक पाँच और एक छः, sixty one minus fifty eight, और सिक्सटी वन माइनस फिफ्टी एट को जब आप सॉल्व करोगे तो ये कितना आएगा तीन, और तीन की जो वैल्यू है वो हमारे पास आ गई H intersection B intersection C. ये यानी जो फॉर्मूला था उसमें सारी वैल्यू हमारे पास क्वेश्चन से आ गई थी, सिर्फ एक वैल्यू ऐसी थी जो तीनों का इंटरसेक्शन क्वेश्चन से नहीं थी, तो जब हमने उसको सॉल्व किया तो हमारे पास वो वैल्यू भी आ गई तीन। यानी तीन बच्चे ऐसे हैं जो तीनों गेम खेलते हैं, तीन बच्चे क्लास में ऐसे हैं जो तीनों गेम में पार्टिसिपेट करते हैं। अब हमारे पास सारी वैल्यूज आ गई। अब हमें इन तीनों क्वेश्चन का आंसर देना, तो पहला क्वेश्चन तो हो ही गया, ऑल थ्री गेम्स खेलते हैं तो ये आ ही गया। इसके अलावा दो क्वेश्चन और है। इस एग्जाम्पल में ये तीन क्वेश्चन दिए हुए हैं, लेकिन हो सकता है इन तीन की जगह पांच क्वेश्चन दे दे, सात क्वेश्चन दे दे। तो अब हम इन सारी वैल्यू से बनाते हैं इनका वेन डायग्राम, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है। अगर आपने इनका वेन डायग्राम ढंग से बना लिया तो उसके बाद चाहे इस प्रॉब्लम में से कितना भी कुछ भी पूछ ले, कैसे भी घुमा फिरा के पूछ ले, आप कभी भी गलत नहीं करोगे क्वेश्चंस को, ठीक है। तो अब हम बनाते हैं उनका वेन डायग्राम। ये पेज भर गया, मैं नया पेज लेता हूँ जिसमें हम बनाएंगे इनका वेन डायग्राम, ठीक है। वैल्यूज़ वही होंगी, उन्हीं वैल्यू से हम इसका वेन डायग्राम बनाएंगे। अब यहाँ पे ध्यान से देखो, वेन डायग्राम में तीन सेट हैं, तो सबसे पहले जो चित्र बनेगा वो तो सेम कॉमन ही बनेगा। तीन वेन डायग्राम का जो चित्र होता है वो बिल्कुल कॉमन ही होता है। तो पहले मैं चित्र बना लेता हूँ, वैल्यू अपन बाद में जोड़ देंगे। ये देखो, इस तरह से हमने चित्र बना लिया। तीन जो सर्किल हैं, एक दो तीन, ये तीनों सर्किल तीन सेट को दर्शाते हैं। ये जो पूरा है ये पूरी क्लास है, यूनियन है। और इसके अंदर देखो दोनों में कुछ पार्ट कॉमन है, इन दोनों में भी कुछ पार्ट कॉमन है, इनमें कुछ पार्ट कॉमन है, बीच में वाला जो पार्ट है तीनों में कॉमन है। तो इस तरह से हमने ये चित्र बना दिया, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इसमें रखेंगे वैल्यूज। तो पहले हम इसे मान लेंगे। देखो जो बाहर वाला है ना उसको तो हम मान लेते हैं you, universal, ठीक है, उसको हमने मान लिया यूनिवर्सल। तीन सेट हमारे पास थे। अब हम क्वेश्चन के अकॉर्डिंग देखेंगे। पहला था हॉकी, तो इसको हमने मान लिया हॉकी यानी एच। दूसरा था बास्केटबॉल, तो इसको हमने मान लिया बी यानी कि बास्केटबॉल। और तीसरा था क्रिकेट, तो इसको हमने मान लिया सी यानी कि क्रिकेट। ये हमने इसके नाम लिख दिए, ठीक है, हॉकी, बास्केटबॉल, क्रिकेट, और ये जो बाहर वाला पूरा था वो क्या है, यूनियन। अब हम इसमें जो हमारी वैल्यूज आई हैं वो वैल्यूज पुट करेंगे। वैल्यूज जब भी आप सेट में पुट करोगे तो हमेशा अंदर से पुट करना, बाहर से पुट करोगे तो गलती हो जाएगी, हमेशा अंदर से पुट करना। अंदर का मतलब सबसे पहले जो तीनों में कॉमन है वो, सबसे पहले जो तीनों में कॉमन है वो। तो ऐसा कौन सा पार्ट है इसमें जो तीनों सेट में आ रहा है, ध्यान से देखो, ये बीच वाला पार्ट, ये बीच वाला पार्ट ऐसा है जो तीनों सेट में आ रहा है, तो यहाँ पर हम सबसे पहले वैल्यू लिखेंगे। और हमारे पास जो वैल्यू थी जो तीनों में कॉमन था, ऐसे कितने बच्चे थे जो तीनों में कॉमन थे, जो तीनों गेम खेलते हैं, वो थे हमारे पास तीन। तो ये जो बीच का पार्ट है इसके अंदर हम लिख देंगे तीन। ये जो बीच का पार्ट है यहाँ पर हम क्या लिख देंगे, तीन। ये थोड़ा सा छोटा बन गया तो मैंने तीन थोड़ा छोटा लिखा है, आप ध्यान से देखना, मैं आपको दिखा देता हूँ जूम करके ऊपर करके। ये देखो तीन हमने लिख दिया यहाँ पे, ठीक है। अब अब हम चलते हैं आगे की तरफ।
थोड़ा सा मैं इसको ऊपर कर लेता हूँ ताकि हमें क्या दोनों चीज़ें एक साथ दिख जाए। ये देखो, एक ही व्यू में हमें दोनों चीज़ें दिख गई। अब हमने, अब हम लेते हैं नीचे से एच इंटरसेक्शन बी, यानी ऐसे बच्चे जो एच और बी में कॉमन थे वो कितने थे? सात। तो यहाँ पर ऐसा कौन सा पार्ट है जो एच और बी में कॉमन है? ये रहा एच, ये रहा बी, इन दोनों में जो पार्ट कॉमन है वो ये है, देखो बीच का ये वाला, यानी कि सात बच्चे हमें यहाँ शो करने हैं, ठीक है। एच और बी में कॉमन, एच और बी में जो कॉमन बच्चे हैं वो थे सात। यहाँ पर एच और बी का कॉमन पार्ट कौन सा है? ये बीच वाला। तो यहाँ पर हमें जो बच्चे दिखाने वो कितने दिखाने? सात। अब इस सात में ध्यान से देखो, तीन तो यहाँ पे आई गए, तो यहाँ पे बचे हुए कितने आएंगे? चार। कितने आएंगे? चार। यहाँ पर चार कैसे है? अगर आप यहाँ पे सात लिख देते तो सात और तीन कुल बच्चे दस हो जाते, जबकि यहाँ पे कुल बच्चे सात ही हैं। वो जो तीन तीनों गेम खेलते हैं वो इन्हीं में से हैं। तो जो तीनों का कॉमन पार्ट था वहाँ पे मैंने तीन लिख दिया और जो बचा हुआ पार्ट था वहाँ मैंने लिख दिया चार। अब आप ध्यान से देखो, हॉकी और बैडमिंटन का जो कॉमन पार्ट है उनमें कुल मिला के कितने बच्चे हैं? सात, तो सात ये रहे। इसी तरह से अब नीचे आते हैं, C intersection B, C intersection B यानी इन दोनों का जो कॉमन पार्ट है उसमें कितने बच्चे हैं? पाँच। तो तीन तो यहाँ पे आ गए, तो यहाँ बचेंगे दो। अब देखो हॉकी सॉरी क्रिकेट और वॉलीबॉल, जो क्रिकेट और जो बैडमिंटन है, सॉरी बास्केटबॉल है, उसका आप ये देखो, क्रिकेट और बास्केटबॉल का जो कॉमन एरिया है उसमें पांच बच्चे हैं, तीन तो ये आगे जो तीनों में है, दो बच्चे ये रहे। इसी तरह से हॉकी और क्रिकेट का जो कॉमन है चार, तो ये रहा हॉकी और क्रिकेट, इनका जो कॉमन है उसमें चार बच्चे हैं, तो तीन तो यहाँ आ गए और एक ये रहा, एक यहाँ लिख दो। तो इस तरह से हो गया। आप देखो हॉकी और क्रिकेट में कॉमन चार, क्रिकेट और बैडमिंटन इसमें बास्केटबॉल में कॉमन पाँच और बास्केटबॉल और हॉकी में कॉमन सात, इस तरह से आपने लिख दिया, ठीक है। अब बात करते हैं हॉकी की। हॉकी में कुल कितने हैं? तेईस। हॉकी में कुल बच्चे कितने हैं? तेईस। तो इस पूरे सर्किल में तेईस बच्चे आने चाहिए। तो तेईस में से चार और तीन और एक, ये तो यहाँ आ गए, तो कितने बचे? चार और तीन सात, सात और एक आठ, आठ बच्चे यहाँ आ गए और तेईस के लिए यहाँ कितने आने चाहिए? पंद्रह। यानी कि पंद्रह चार तीन एक, ये सब मिला के कितने बच्चे हो गए? तेईस। तो पूरे हॉकी में ध्यान से देखो तेईस बच्चे हैं। अब बास्केटबॉल की बात करें तो बास्केटबॉल में पंद्रह, तो बास्केटबॉल में पंद्रह है, पंद्रह में से चार तीन दो, चार और तीन सात और दो नौ, तो यहाँ आ गए, यहाँ बचेंगे छः, यहाँ हम सिर्फ छः लिखेंगे, ठीक है। इसी तरह से क्रिकेट में बीस है, तो बीस में से तीन और दो पाँच और एक छः, तो यहाँ आ गए चौदह बचेंगे, वो हम लिख देंगे यहाँ, ठीक है। ये बन गया हमारा चित्र। अब इनके अलावा इन तीनों सर्किल से बाहर का जो एरिया बच गया वो ऐसे बच्चे हैं जो कोई भी गेम नहीं खेलते। तो कोई भी गेम नहीं खेलने वाले बच्चों की संख्या हमें दे रखी थी कितनी क्वेश्चन में? पंद्रह। तो बाहर का जो खाली एरिया है उस खाली एरिया में हम लिख देंगे पंद्रह।
बस। और ये जो पूरा मिला के इस सबके अंदर बच्चों को काउंट कर लो तो वो जो काउंट आएगा बच्चों का वो कितना आ जाएगा? साठ, यानी पूरी क्लास में बच्चे हैं साठ। तो ये बन गया हमारा वेन डायग्राम। इस वेन डायग्राम को एक बार अगर आपने बना लिया तो उसके बाद सारे क्वेश्चंस का जवाब देना इससे बहुत ईजी हो जाएगा। ठीक है, वेन डायग्राम बनाना थोड़ा सा मुश्किल है। कब तक मुश्किल है? जब तक कि आपकी इसकी प्रैक्टिस नहीं होती। एक बार आपको इसकी प्रैक्टिस होगी तो बहुत ईजी है, हमेशा अंदर से भरना शुरू करना और इस तरह से। अब आप इन सबको जोड़ के देख लो, साठ आएगा। अलग अलग एरिया वाइज आप इसको बता सकते हो कौन दोनों में आ रहा है तो वो दोनों गेम खेलता है, जो तीनों में आ रहा है वो तीनों गेम खेलता है, जो सिंगल में आ रहा है वो सिंगल गेम खेलता है। ठीक है, ये हो गया। अब हम जवाब देते हैं अपने प्रश्नों का जो उन्होंने पूछे थे। भाई हम जो प्रश्न पूछे हैं उन्हीं का जवाब देंगे ना। ये देखो, सबसे पहला मैं देखता हूँ। सबसे पहला जो प्रश्न वो है how many play all three games, यानी ऐसे कितने बच्चे हैं जो तीनों गेम खेलते हैं। तो यहाँ पे ध्यान से देखो, ऐसे कितने बच्चे हैं जो तीनों गेम खेलते हैं। तो तीनों का जो एरिया कॉमन है वो कहाँ आ रहा है? बीच में। तो बीच में देखो कितनी है संख्या, तीन, यानी तीन बच्चे ऐसे हैं जो तीनों गेम खेलते हैं। तो जो इसका आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा हमारे पास तीन। ठीक है, और ये हम, हमने यहाँ से भी निकाल लिया था, तो अगर सिर्फ यही सवाल पूछा होता तो हम यहाँ पे भी आंसर लिख सकते थे। ठीक है, अगला सवाल है हॉकी बट नॉट क्रिकेट, यानी ऐसे बच्चे जो हॉकी खेलते हैं लेकिन क्रिकेट नहीं खेलते। तो ये देखो हॉकी बट नॉट क्रिकेट, तो हॉकी कहाँ है? ये रहा हॉकी वाला, बट नॉट क्रिकेट, तो क्रिकेट वाला हटा दो। तो जो क्रिकेट के सर्किल में आता है उनको हटा दो। क्रिकेट के सर्किल में ये आते हैं, ये आते हैं, इनको हटा दो, ये रहा। तो कितना बचा जो हॉकी खेलते हैं? सिर्फ पंद्रह और चार उन्नीस। ठीक है, तो यहाँ पर हो जाएगा हमारा उन्नीस। आया समझ में? Hockey but not cricket, hockey वाले लेने, यानी आपको इस सर्किल में से लेने हैं, लेकिन बट नॉट क्रिकेट, क्रिकेट के सर्किल में नहीं आने चाहिए। तो इस सर्किल में से जो क्रिकेट के सर्किल में आ रहे हैं एक और तीन, इनको हटा दो, तो कितने बचेंगे? पंद्रह और चार, पंद्रह और चार हो गए हमारे उन्नीस। तो हॉकी बट नॉट क्रिकेट के हमारे पास हो गए उन्नीस। इसी प्रकार hockey and cricket but not basketball, तो हॉकी एंड क्रिकेट यानी जो हॉकी भी खेलते हैं क्रिकेट भी खेलते हैं, ये लेने, बट नॉट बास्केटबॉल, तो इन दोनों की होनी चाहिए, बास्केटबॉल के नहीं होनी चाहिए। तो इन दोनों में जो बास्केटबॉल के आ रहे हैं वो हटा दो, ये भी बास्केटबॉल सर्किल में है, ये भी सर्किल में, ये भी है, तो इन तीनों को हटा दो। तो जो बचेगा वही बचेगा क्या, सिर्फ ये बचा पंद्रह एक और चौदह। तो पंद्रह एक और चौदह को जोड़ो, चौदह और एक पंद्रह और पंद्रह तीस। तो ऐसे बच्चे कितने आ जाएंगे हमारे पास? तीस। तो इस प्रकार से एक वेन डायग्राम की सहायता से आप किसी भी प्रकार का जो जवाब है वो दे सकते हो कि क्वेश्चन को कैसे भी घुमा ले ये। तो ये था आज के वीडियो में। थोड़ा सा मुश्किल लग रहा है एक बार, क्योंकि मैंने आपको समझाया है पूरा अच्छी तरीके से, थोड़ा टाइम लिया है। एक दो बार आप इसकी प्रैक्टिस करोगे, उसके बाद खुद करोगे तो बहुत ईजी है ये, आप बिल्कुल आराम से कर लोगे। तो वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। एक बार दोबारा से इस वीडियो को आप चला के देखिए ताकि अच्छी तरह से आपकी जो है वो क्लियर हो जाए। और उसके बाद इसी तरह के जो एग्जाम्पल हैं तीन सेट वाले, अपनी बुक से, रेफरेंस बुक से या क्वेश्चन पेपर से, जहाँ से भी आपको मिलते हैं आप करके देखिए। कोई भी समस्या आती है किसी भी तरह की, तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिए। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं बहुत जल्द अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद। देखते रहिए simple maths you, keep watching, keep learning.